बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हमारा क्लास सेवन्थ का मैथमेटिक्स का लेक्चर है, जिसमें हम लोग पढ़ें unit number eight algebraic expressions. Dear student, आज का हमारा टॉपिक है एक्सरसाइज 8.4।
सो स्टूडेंट्स, हम लोग स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 8.4। एक्सरसाइज 8.4 के कल के लेक्चर में हमने इसके सिक्स क्वेश्चंस कर लिए थे। नेक्स्ट हम सेवन से ट्वेल्व तक इसके जो पार्ट्स हैं उनको करेंगे। इसका एक पार्ट जो है वो हम समझ लेते हैं। पार्ट नंबर एट है हमारे पास। तो इसका पार्ट एट हमारे पास है। हमने दो हमारे पास पॉलिनोमियल्स अलजेब्रिक जुमले हैं जिनको हमने करना है मल्टीप्लाई। तो इसको मल्टीप्लिकेशन का मेथड हमने कल भी सीखा था, आज दोबारा से रिवाइज़ कर लेते हैं। सबसे पहले हम थ्री पी को मल्टीप्लाई करेंगे इस पूरे फैक्टर से, उसके बाद हम माइनस फोर क्यू को भी मल्टीप्लाई करेंगे इस पूरे फैक्टर से। अब हमने इसको मल्टीप्लाई किस तरह से करना है, नंबर को नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं और वेरिएबल को वेरिएबल से मल्टीप्लाई करते हैं। थ्री को थ्री से करेंगे हमारे पास आ जाएगा नाइन। पी और पी दोनों सेम है तो दोनों की पावर जो है वो ऐड हो जाती हैं जब हम इनको मल्टीप्लाई करते हैं। तो इसकी पावर भी वन है, इसकी पावर भी वन है, ये हो जाएगा पी का स्क्वायर। उसके बाद हम थ्री को करेंगे मल्टीप्लाई फोर से, एडिशन का साइन वैसे ही आ जाएगा। पी को क्यू से मल्टीप्लाई करेंगे, दोनों में चूँकि कुछ भी सेम नहीं है तो दोनों को हम वैसे ही सिंपल लिख देंगे। नेक्स्ट टर्म पे हम आते हैं, माइनस अंदर के साइन चेंज कर देगा। तो जब हम फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ट्वेल्व और क्यू को हम पी से करेंगे तो पी क्यू आ जाएगा। Then minus plus हमारे पास हो जाएगा माइनस, फोर को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे ये हो जाएगा सिक्सटीन, क्यू को क्यू से करेंगे, दोनों सेम है तो इनकी पावर जो है वो हो जाएंगी ऐड, तो हमारे पास आ जाएगा सिक्स का क्यू का स्क्वायर। Then हम इनको मज़ीद सिंप्लीफाई करते हैं। ये है प्लस ट्वेल्व पी क्यू और ये है माइनस ट्वेल्व पी क्यू, दोनों सेम टर्म्स हैं, अपोजिट साइन है तो दोनों हो जाएंगे कैंसिल, तो हमारे पास आंसर ये आ जाएगा। इसका नेक्स्ट पार्ट एक और पार्ट हम देख लेते हैं जिसमें हमारे पास टर्म्स थोड़ी ज़्यादा हैं। इसमें भी हम टू एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे इस पूरी टर्म से, फिर हम माइनस वन को मल्टीप्लाई करेंगे पूरी टर्म से। तो इसमें भी हम नंबर को नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे और वेरिएबल को वेरिएबल से। टू को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो एट आ जाएगा, एक्स की पावर वन को एक्स की पावर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स की पावर थ्री हो जाएगा। उसी तरह से टू को टू से करेंगे फोर, एक्स को एक्स से करेंगे एक्स का स्क्वायर, टू को वन से करेंगे टू आ जाएगा और एक्स जो है वो वैसे ही आ जाएगा। अब ये जो कि माइनस वन है तो माइनस वन जो है वो जिस नंबर से भी मल्टीप्लाई होता है वो नंबर वैसे ही आ जाते हैं, चूँकि साथ माइनस है तो वो अंदर सबके साइन चेंज कर देगा। अब हम एक्स के एक्स क्यूब वाली चूँकि एक ही टर्म है तो वो वैसे ही रहेगी, एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर दोनों सेम है, साइन डिफरेंट है तो दोनों कैंसिल हो जाएंगे। टू एक्स और टू एक्स भी सेम है, साइन चेंज है तो दोनों कैंसिल हो जाएंगे, हमारे पास आंसर ये बच जाएगा। तो स्टूडेंट्स आपने इसके जो बाकी पार्ट्स हैं उनकी प्रैक्टिस आपने अच्छे से करनी है, बिल्कुल ईजी है, सिंपल है, आपने अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। Stay home, stay safe.